वो ये है कि बजट में रेलवे को लेकर सरकार क्लीन फ्यूल हाई स्पीड मोबिलिटी पर बड़ा अलान कर सकती हो और जादा डीटिक ते साथ जोड़ गए है हमारे सेयोगी समीर दिशित समीर बताईए क्या खबार है और किन सेक्टर्स पर इसका असर होगा जी बिलकुल रेलवे सेक्टर से जुड़ी हुई ये बड़ी और एक्स्क्लूजिव खबर कि अगला जो रेल बजट पेश होने जा रहा है एक फरवरी को इसमें रेलवे क्लीन एनरजी और हाई स्पीड मोबिलिटी पर अपना फोकस बनाय रखेगा यही वज़ा है कि सूतर अगले रेल बजट में आभ मेसरे की जा अलमूनियम बीर एक्सेट की ऑनाॉस्मेंट की जा सकती है अलुमूनियम बेस्ट क्रूं सेट का सीधा मतलब यह था कि बड़े शहरों के ट्रेन सेट बनाना चाहती है जो ना केवल एक सो बीस किलोमेटर प्रती घंटे की एवरेज रफता से ज्यादा चल पाएंगे बलकि इसमें तमाम नई सुविधाएं भी शामिल हो पाएंगे तो यह यात्रिक नजरिय से एक बड़ा अच्छा आनाउस्मेंट आने वाले वक्त में हो सकता है इसके लावा टिल्टिंग टेकनलोजी को भी अपने बजट में शामिल कर सकती है टिल्टिंग टेकनलोजी का सरल और बड़ा फाइदा यह है कि जब भी आप देखें तो रेलवे ट्रैक्स पे जो कर्वस होते हैं जो घुमा होता है अमोमन इस पे स्पीड में फेर बदल करना पड़ता है जिससे यातरा समय में आप देखते हैं कि काफी समय लगता है ट्रैवल टाइम बढ़ता है तो यह टिल्टिंग टेकनलोजी कि आने से क्या होगा कि ट्रैवल टाइम बचेगा और स्पीड एक कॉंस्टेंट एक लगातार एक स्पीड बनाने में सक्षम हो पाएगी हाल ही में इस पेंग से जो टेल्गो ट्रैन को भारत में बुलाया गया था बतौर ट्राइल उसके सफल परिक्षण को देखते हुए टेल्टिंग टेकनलोजी को आगामी रेल बजट में शामिल किया जा सकता है इसके लाबा हाइड्रोजन फ्यूल आधा सब्सक्राइब को चलाने के लिए रेलवे काफी उत्साहित नजर आ रही है तो कुल मिला करके क्लीन एनरजी हाइज स्पीड मोबिलिटी पर जोर रहेगा और उसी दिशा में अल्मोनियन बेस्ट ट्रैन सेट की अनांस्मेंट हम देख सकते हैं हाइड्रोजन फ्यूल की हम देख सकते हैं टिल्टिंग टेक्नोलोजी भी एक बड़ा पहलू होगा तो ये सब मिला करके रेलवे बजट की घुशना होगी और जो इस बार का रेलवे बजट होगा वो कुल मिला करके एक लाग तीस हजार करों के आसपास रह सकता है शुक्रिया समेर इस जानकारी के लिए चलिए ये शो को हम यही पर अब समाप्त करेंगे थोड़े से वक्त की कमी है एक छोड़े समेर